दोस्तों नमस्कार, आपके अपने YouTube channel Baaten Sahitya Ki पर आप सभी का एक बार पुनः हार्दिक स्वागत। मित्रों, आज हम पढ़ेंगे जयशंकर प्रसाद जी की कालजयी रचना कामायनी के द्वितीय सर्ग आशा सर्ग को। आइए मित्रों, सर्ग को विस्तृत रूप में पढ़ें, उससे पूर्व इसके कथानक की चर्चा कर लें। कामायनी का यह द्वितीय सर्ग है। प्रथम सर्ग चिंता, जिसके अंत में प्रातःकाल के आगमन का संकेत है, और यह दूसरा सर्ग आशा उषा के वर्णन से आरंभ होता है। इस प्रकार पराजित काल रात्रि समाप्त हो जाती है और जयलक्ष्मी सी सुनहली उषा का आगमन होता है। इसके साथ ही त्रस्त प्रकृति के विवर्ण मुखड़े पर पुनः हंसी आ जाती है और हिमजटिल शिखर कोमल प्रकाश में चमकने लगते हैं। सुनहली धूप फैल जाती है। हिमखंडों के गलने से जल से धुली वनस्पतियां साफ साफ दिन में दिखाई देने लगती हैं और ऐसा प्रतीत होता है कि मानो समस्त प्रकृति सोने के बाद उठकर प्रबुद्ध हो रही है। इसके बावजूद पृथ्वी का बहुत ही थोड़ा सा भाग जल के बाहर होता है। अब उस सुंदर प्राकृतिक एकांत प्रदेश में मनु का मस्तिष्क भी सजग हो उठता है और उन्हें यह जिज्ञासा सी होने लगती है कि आखिर ये सूर्य, चंद्र, पवन, वरुण आदि किसकी इच्छा से अपना कार्य कर रहे हैं और किसके क्रोध से ये प्राकृतिक शक्ति चिन्ह विवर्ण पड़ गए हैं। वे सोचने लगते हैं कि हम भले ही अपनी शक्ति पर थोड़ी देर के लिए गर्व कर लें, अन्यथा हम सभी परिवर्तन के पुतले हैं। मनु विचार करते हैं कि इस महानील विराट आकाश चक्र में ग्रह, नक्षत्र और विद्युत कण किसे खोजते फिर रहे हैं तथा यह कौन है जिसका अस्तित्व सभी मौन होकर स्वीकार करते हैं। धीरे धीरे सृष्टि से मनु का संबंध स्थापित होने सा लगता है और उनके हृदय में आशा उत्पन्न होती है तथा जीवन की पुकार भी पुनः उनके हृदय में उठने लगती है। अपने अस्तित्व की भावना से वे यह सोचने लगते हैं कि जीवन धारा तो कभी छिन्न भिन्न होने वाली नहीं है और लालसा क्यों इतनी प्रबल होती जा रही है तथा यह जीवन किसकी सत्ता को इतनी प्रबलता से स्थापित करता है। मनु उस हिमखंड से उठकर थोड़ी दूर नीचे एक अत्यंत स्वच्छ गुफा में अपना निवास स्थान बनाते हैं। उस गुफा के पास ही सागर लहराता था। अब मनु का अग्निहोत्र निरंतर चलने लगता है और वे तप साधना में ही अपना जीवन व्यतीत करते हैं। रह रहकर वे यह भी सोचते हैं कि जिस प्रकार मैं बच गया, संभवतः उसी प्रकार कोई और भी बच सकता है। अतः वे अग्निहोत्र का थोड़ा सा अन्न कुछ दूर पर उस संभावित अपरिचित व्यक्ति के लिए रखाते हैं। उनकी यह क्रिया चलती रहती है और अब उनकी यह उन्मत्तता भी दूर हो चुकी है जो कि जल प्रलय के पश्चात उनमें दिखाई देती थी तथा उसके स्थान पर सहानुभूति का भाव जागृत हो जाता है। मनु अग्निहोत्र के सामने बैठे बैठे ही निरंतर मनन किया करते थे और रह रहकर उनका मन अशांत और अस्थिर हो जाता। उनके मन में नित्य नवीन जिज्ञासाएं उत्पन्न होती और नवीन प्रश्न उठते, परंतु उत्तर कुछ भी नहीं सूझता था। इतना होते हुए भी अपने अस्तित्व की रक्षा में वे अपने जीवन को व्यस्त बनाए रखते और नियमित रूप से अपना कार्य करते। धीरे धीरे उनका कर्म क्षेत्र विस्तृत होने लगा और नियति के शासन से बाध्य होकर उन्हें जीवन पथ पर चलने के लिए अग्रसर होना पड़ा। चांदनी रात आई और शीतल मंद समीर प्रवाहित होने लगी। उस प्राकृतिक एकांत में अपने कर्म में लीन मनु में न जाने किस अतीन्द्रिय स्वप्न लोक का रहस्य बार बार उलझने लगा। उनके हृदय में एक प्रकार की पिपाशा व अनादि वासना मधुर प्राकृतिक भूख की भांति जागृत होने लगी और उन्हें यह अकेलापन दुखदायी प्रतीत हुआ तथा वे किसी चिर परिचित की अभिलाषा करने लगे। इस प्रकार तप और संयम से संचित बल व्याकुल हो उठा और उन्हें रिक्तता की अनुभूति होने लगी, खालीपन की अनुभूति होने लगी। संवेदनशील मनु का विकल मन कुछ विस्मृत सी वह वस्तु खोजने लगा जो युगों से उनके जीवन से संबंध रखती है। आइए मित्रों, चलते हैं कामायनी के आशा सर्ग की ओर और इसकी विस्तृत व्याख्या करने का प्रयत्न करते हैं। उषा सुनहले तीर बरसती, जयलक्ष्मी सी उदित हुई, उधर पराजित काल रात्रि भी जल में अंतर्निहित हुई। मित्रों, सुनहले तीर अर्थात सुनहले तीरों के समान किरणें, जयलक्ष्मी अर्थात विजयश्री, काल रात्रि अर्थात प्रलयकालीन जो घोर रात्रि थी उसका यहाँ पर जिक्र हो रहा है, अंतर्निहित हुई अर्थात छिप गई। मित्रों, प्रस्तुत पंक्तियों में प्रसाद जी संक्षेप में युद्ध का पूर्ण चित्र अंकित करते हैं और इन युद्ध करने वालों में एक ओर तो प्रलयकालीन रात्रि है और दूसरी ओर उषा है। इस युद्ध में उषा स्वर्णिम किरणों रूपी तीरों को बरसाकर प्रलय रूपी रात्रि को इतना अधिक विचलित कर देती है कि अंत में उसे पराजय ही स्वीकार करनी पड़ती है और वह जल में ही समा जाती है और उषा साक्षात लक्ष्मी जान पड़ती है। मित्रों, प्रस्तुत छंद में व्यंजना शक्ति की सहायता से उषा और प्रलयकालीन रात्रि में युद्ध का चित्रण किया गया है। जयलक्ष्मी सी में उपमा अलंकार है और उषा सुनहले तीर बरसती में प्रयोजनवती साध्यावसाना गौणी लक्षणा का प्रयोग किया गया है। आगे प्रसाद जी लिखते हैं कि वह विवर्ण मुख तृष्ट प्रकृति का आज लगा हंसने फिर से, वर्षा बीती हुआ सृष्टि में शरद विकास नए सिर से। मित्रों, विवर्ण अर्थात शोभाहीन, रंग उड़ा हुआ, त्रस्त अर्थात भयभीत, शरद विकास अर्थात शरद ऋतु का आगमन, नए सिर से अर्थात नवीन ढंग से।
मित्रों, प्रसाद जी कहते हैं कि प्रलय के कारण प्रकृति का जो मुंह भयातुर और कांतिहीन दिखाई देता था, आज वह पुनः उसी प्रकार मुस्कुरा उठा जिस प्रकार वर्षा के समाप्त होने पर शरद ऋतु के आते ही संसार में चारों ओर आनंद छा जाता है। मित्रों, वह विवर्ण मुख त्रस्त प्रकृति का में प्रयोजनवती शुद्धा साध्यावसाना लक्षण लक्षणा है और इस संपूर्ण छंद में मानवीकरण अलंकार का प्रयोग किया गया है। आगे प्रसाद जी लिखते हैं कि नव कोमल आलोक बिखरता, हिम संस्कृति पर भर अनुराग, सित सरोज पर क्रीड़ा करता जैसे मधुमय पिंग पराग। मित्रों, नव कोमल आलोक अर्थात प्रभात के समय का नवीन और सौम्य प्रकाश, हिम संस्कृति अर्थात बर्फ का संसार या बर्फीला प्रदेश, सित अर्थात सफेद, सरोज अर्थात कमल और पिंग अर्थात पीला। मित्रों, प्रसाद जी लिखते हैं कि उषा का आगमन होने पर उस बर्फीले प्रदेश पर सूर्य रश्मियों का नवीन प्रकाश प्रेम पूर्वक इस प्रकार फैलने लगा मानो सफेद कमल पर मकरंद वाला पीला पराग बिखर गया हो। मित्रों, यहाँ हिम राशि के लिए सफेद कमल, सुनहले प्रकाश के लिए पिंग पराग अर्थात पीले पराग का प्रयोग उपमा अलंकार को दर्शाता है। मित्रों, जल प्रलय के कारण काफी समय बाद सूर्य उदय हुआ है और इसलिए उसके प्रकाश को नवीन और कोमल कहना स्वाभाविक है। इन पंक्तियों के संबंध में श्री गंगा प्रसाद कहते हैं कि बालारुण किरणों की उपमा कवि ने पीले पराग से देकर कितना सुंदर निर्वाह किया है। इसमें उपमान तथा उपमेय के वचन और लिंग तक का ध्यान रखा गया है, अतः इसका चमत्कार और भी बढ़ गया है। आगे प्रसाद जी कहते हैं कि धीरे धीरे हिम आच्छादन हटने लगा धरातल से, जगी वनस्पतियां अलसाई मुख धोती शीतल जल से। मित्रों, हिम आच्छादन अर्थात बर्फ की परत, धरातल अर्थात पृथ्वी, अलसाई अर्थात आलस्य युक्त। प्रसाद जी कह रहे हैं कि पृथ्वी पर जो बर्फ की तह जमी हुई थी, परत जमी हुई थी, वो भी अब धीरे धीरे गलकर लुप्त होने लगी और उसके नीचे दबे हुए पेड़ पौधे फिर से बाहर स्पष्ट होने लगे, दिखाई देने लगे। कुछ जल से भीगी हुई वनस्पतियों को देखकर यही प्रतीत होता था मानो वे जागने पर अब शीतल जल से अपना मुंह धोकर आलस्य दूर कर रही हैं। प्रस्तुत पंक्तियों में मानवीकरण अलंकार है और जड़ प्रकृति में चेतनता का आरोप करने के कारण उपचार वक्रता की अभिव्यक्ति भी की गई है।
आगे प्रसाद जी कहते हैं, नेत्र निमीलन करती मानो प्रकृति प्रबुद्ध लगी होने, जलधि लहरियों की अंगड़ाई बार बार जाती सोने। मित्रों, निमीलन अर्थात पलकों का खोलना और बंद करना, प्रबुद्ध अर्थात सचेत, लहरियों की अंगड़ाई अर्थात लहरों का ऊंचा उठना। मित्रों, प्रस्तुत पंक्तियों में किसी नवविवाहिता रमणी के प्रातःकाल सोकर उठने का रूपक अंकित करते हुए प्रसाद जी प्रकृति सौंदर्य की झांकी प्रस्तुत करते हैं। प्रसाद जी कहते हैं कि जिस प्रकार पूर्ण रूप से जागने से पहले कामिनी अपने सुकुमार पलकें खोलती और बंद करती हैं, उसी प्रकार प्राकृतिक वस्तुएं अब पहले तो शनै शनै उत्पन्न हुई और उसके बाद पूर्णतः विकसित होने लगी। अतः प्रकृति में भी अब चेतनता सी आ गई और समुद्र की लहर भी अब आलस्यपूर्ण अंगड़ाई लेकर सोने लगी, अर्थात समुद्र की लहरें अब शांत हो गईं। मित्रों, प्रस्तुत छंद में पुनः मानवीकरण अलंकार का सुंदर प्रयोग किया गया है और नेत्र निमीलन करती मानो प्रकृति प्रबुद्ध लगी होने में उत्प्रेक्षा और जलधि लहरियों की अंगड़ाई बार बार जाती सोने में विशेषण विपर्यय अलंकार का प्रयोग किया गया है। आगे प्रसाद जी लिखते हैं कि सिंधु सेज पर धरा वधु अब तनिक संकुचित बैठी सी, प्रलय निशा की हलचल स्मृति में मान किए सी ऐठी सी। मित्रों, सिंधु अर्थात सागर, सेज अर्थात सैया, धरा अर्थात पृथ्वी, वधु अर्थात दुल्हन, संकुचित अर्थात सिकुड़ी हुई, मान किए अर्थात रूठी हुई, ऐठी अर्थात अकड़ी हुई। मित्रों, प्रसाद जी कहते हैं कि जल प्रलय कम हो जाने के कारण उस भीषण जलराशि से थोड़ी सी पृथ्वी भी बाहर निकल आई थी और ऐसा लग रहा था मानो समुद्र रूपी सेज पर पृथ्वी रूपी नववधु सिकुड़ी हुई बैठी हो। मित्रों, धरती के ऊपर से जल जब अचानक ही हट जाता है तब जो भूभाग दिखाई देता है उसमें सिकुड़ने सी पड़ जाती हैं और नववधु भी इसी प्रकार लज्जा के कारण सिकुड़ कर ही बैठती हैं और इसीलिए यहाँ प्रसाद जी ने पृथ्वी को नववधु की उपमा दी है। और इसके साथ ही जिस प्रकार कोई नवविवाहिता पूर्व रात्रि में प्रीतम द्वारा किए गए किसी व्यवहार के कारण स्वाभाविक ही लज्जावश ऐंठ में आकर मान करने लगती है, उसी प्रकार पृथ्वी रूपी वधु भी प्रलयकालीन रात्रि की हलचलों को स्मरण करके मानो रूठी हुई सी लगती है। मित्रों, प्रस्तुत पंक्तियां मानवीकरण का श्रेष्ठ उदाहरण है। यहाँ पर कवि ने व्यंजना के द्वारा प्रथम मिलन रात्रि के बाद प्रातःकालीन शैया पर बैठी हुई वधु का वर्णन किया है, जो कि रात्रि के मिलन की हलचल के बाद कुछ क्षुब्ध और मान में भरी हुई बैठी है। रूपक और समासोक्ति अलंकार का प्रयोग भी यहाँ पर किया गया है। आगे प्रसाद जी लिखते हैं कि देखा मनु ने वह अतिरंजित विजन का नव एकांत, जैसे कोलाहल सोया हो हिम शीतल जड़ता सा शांत। मित्रों, अतिरंजित अर्थात अत्यंत सुंदर, विजन अर्थात निर्जन, नव एकांत अर्थात नवीन नीरवता एकांतता, और शांत अर्थात थका हुआ। मित्रों, प्रसाद जी लिखते हैं कि मनु उस निर्जन नवीन मनोहर एकांत स्थान को देखते हैं और वहां की नीरवता को देखकर उनको ऐसा प्रतीत होता है मानो सारा कोलाहल ही शीतल बर्फ से ठिठुर कर जड़ हो गया हो और वहीं कहीं थक कर सो रहा हो और चारों ओर शांति छा गई हो। मित्रों, अंतिम पंक्ति, जैसे कोलाहल सोया हो हिम शीतल जड़ता सा शांत में हेतुत्प्रेक्षा और उपमा अलंकार का प्रयोग है और संपूर्ण छंद में प्रयोजनवती गौणी लक्षण लक्षणा शब्द शक्ति का प्रयोग किया गया है। आगे प्रसाद जी लिखते हैं कि इंद्र नीलमणि महाचषक था, सोम रहित उल्टा लटका, आज पवन मृदु सांस ले रहा जैसे बीत गया खटका। मित्रों, इंद्र नीलमणि अर्थात नीले रंग का एक प्रसिद्ध रत्न नीलम, किंतु यहाँ पर इंद्र नीलमणि से तात्पर्य है आकाश, नीला आकाश, महाचषक अर्थात बड़ा प्याला, सोम अर्थात चंद्रमा अथवा सोम अर्थात रस। मित्रों, प्रस्तुत पंक्तियों में प्रसाद जी लिखते हैं कि प्रातःकालीन चंद्रमा से रहित नीला आकाश ऐसा लग रहा था मानो किसी ने नीलम के किसी बहुत बड़े प्याले को, जिसका कि सोमरस खाली कर दिया गया हो, उल्टा लटका दिया है। और जिस प्रकार आसन्न विपत्ति के टल जाने पर मनुष्य सुख की सांस लेने लगता है, उसी प्रकार प्रलयकालीन भयानक वातावरण के समाप्त हो जाने के कारण पवन भी निश्चिंतता के साथ सांस लेने लगा, अर्थात वायु मंथर गति से चारों ओर बहने लगी। मित्रों, प्रथम पंक्ति में रूप का अतिशयोक्ति और अंतिम पंक्ति में हेतुत्प्रेक्षा अलंकार है। वायु के मृदु सांस लेने में मानवीकरण अलंकार और लक्षण लक्षणा का प्रयोग भी किया गया है।
आगे प्रसाद जी कहते हैं कि वह विराट था हेम घोलता, नया रंग भरने को आज, कौन हुआ यह प्रश्न अचानक और कुतूहल का था राज। मित्रों, विराट अर्थात महान अथवा सर्वज्ञ व्यापक शक्ति, हेम अर्थात सुनहरा रंग, कुतूहल अर्थात आश्चर्य और राज अर्थात विस्तार। मित्रों, प्रसाद जी कहते हैं कि सुख और शांति का अवसर देखकर उस महान शक्ति अर्थात ईश्वर ने पृथ्वी को नवीन रंग से रंग देने के लिए अर्थात सृष्टि में आनंद का संचार करने के लिए सुनहली उषा के रूप में सुनहला रंग घोलना प्रारंभ कर दिया। मित्रों, कहने का तात्पर्य यह है कि संपूर्ण सृष्टि सूर्य के प्रकाश से जगमगा उठी। इस प्रकार मनु ने जब यह दृश्य देखा तो अचानक उनके हृदय में यह जिज्ञासा उत्पन्न हुई कि प्रकृति में इतनी नीरवता और मादकता लाने वाली यह कौन सी विराट सत्ता है, और इस प्रश्न के उठते ही उनके हृदय में कौतूहल बढ़ने लगा। मित्रों, प्रथम पंक्ति में फलोत्प्रेक्षा अलंकार का प्रयोग किया गया है। आगे प्रसाद जी लिख रहे हैं कि विश्वदेव सविता या पूषा, सोम मरुत चंचल पवमान, वरुण आदि सब घूम रहे हैं, किसके शासन में अम्लान। मित्रों, सविता अर्थात सूर्य, पूषा एक देवता, मरुत वायु अथवा पवन, पवमान आंधी, अम्लान अर्थात प्रसन्न होकर। प्रसाद जी लिखते हैं कि मनु सोच रहे हैं कि आखिर वह कौन सी शक्ति है कि जिसके कभी भंग न होने वाले शासन में विश्वदेव, सूर्य, पूषा, पवन, आंधी और वरुण आदि सभी देवता बिना विश्राम किए निरंतर चक्कर काट रहे हैं, अर्थात अपना कार्य कर रहे हैं। आगे प्रसाद जी लिखते हैं कि किसका था भ्रूभंग प्रलय सा, जिसमें ये सब विकल रहे, अरे प्रकृति के शक्ति चिन्ह ये फिर भी कितने निबल रहे। मित्रों, भ्रूभंग अर्थात भौहें टेढ़ी करना, प्रकृति के शक्ति चिन्ह अर्थात प्राकृतिक शक्तियों के प्रतीक। प्रस्तुत पंक्तियों में मनु कहते हैं कि आखिर वह कौन सी शक्ति है जिसके जरा सी भौं टेढ़ी कर देने पर अर्थात क्रुद्ध होने पर प्रलय मच गई और सब घबरा उठे। अभी तक तो ये देवता प्राकृतिक शक्ति कहे जाते थे, अर्थात ये प्रकृति को क्रियाशील बनाते थे, लेकिन अब ये ही उस विराट शक्ति के सामने असहाय और दुर्बल सिद्ध हो चुके हैं। मित्रों, कहने का तात्पर्य यह है कि सूर्य, चंद्र, पूषा, पवन और वरुण आदि शक्तियों से वह विराट शक्ति अधिक शक्तिमान है। मित्रों, भ्रूभंग प्रलयसी में उपमा अलंकार और अंतिम पंक्ति में विरोधाभास अलंकार का प्रयोग किया गया है। आगे प्रसाद जी कहते हैं कि विकल हुआ सा कांप रहा था सकल भूत चेतन समुदाय, उनकी कैसी बुरी दशा थी, वे थे विवश और निरुपाय। मित्रों, सकल भूत चेतन समुदाय अर्थात संसार के सभी चेतन प्राणी, निरुपाय अर्थात जिसके पास कोई उपाय ना हो। मित्रों, प्रस्तुत पंक्तियों में मनु कहते हैं कि इस भयंकर प्रलय के समय क्या जड़ और क्या चेतन सभी विकल होकर कांप उठे और उनकी दशा अत्यंत शोचनीय हो गई और वे विवश और निरुपाय हो गए, अर्थात उनसे कुछ भी करते धरते नहीं बना। मित्रों, प्रस्तुत पंक्तियों में विराट शक्ति को सर्वोपरि सिद्ध किया गया है और देव सृष्टि के विनाश अर्थात उस भयंकर जल प्रलय का कारण उस विराट को ही माना गया है। आगे प्रसाद जी लिखते हैं कि देव न थे हम और न ये हैं, सब परिवर्तन के पुतले, हाँ कि गर्व रथ में तुरंग सा, जितना जो चाहे जुतले। मित्रों, तुरंग अर्थात घोड़ा। मनु कहते हैं कि सच्चाई तो यह है कि न तो ये सूर्य, चंद्र और वरुण आदि प्राकृतिक शक्तियां ही देवता थी और न वे स्वयं और उनके पूर्वज ही देवता थे, बल्कि वे सभी परिवर्तन के पुतले थे। कहने का तात्पर्य यह है कि ये सारी की सारी शक्तियां परिवर्तन के अधीन थे, अर्थात परिवर्तनशील थे। और इस तरह जिस प्रकार रथ को खींचने वाला घोड़ा यदि यह समझकर कि रथ उसी की इच्छा से चल रहा है अपने आप पर अभिमान कर बैठे, उसी प्रकार उन्होंने अर्थात मनु आदि देवताओं ने भी अहंकारवश यह समझ लिया था कि यह संसार उन्हीं की इच्छा पर निर्भर है, परंतु वास्तविकता तो यह थी कि रथ में जुते हुए घोड़ों को जिस तरह चाबुक चलाता है, उसी तरह उन सबको भी वह विराट शक्ति चलाती है। इस प्रकार यथार्थ में वह महान शक्ति ही देवता है, क्योंकि उसी की इच्छा के अनुसार कार्य करना पड़ता है। मित्रों, अंतिम पंक्ति में रूपक और उपमा का संकर है। आगे प्रसाद जी लिखते हैं कि महानील इस परम व्योम में, अंतरिक्ष में ज्योतिर्मान, ग्रह नक्षत्र और विद्युत कण किसका करते से संधान। मित्रों, व्योम अर्थात आकाश, ज्योतिर्मान अर्थात प्रकाश से युक्त, ग्रह अर्थात चंद्र, मंगल आदि, नक्षत्र अश्विनी, भरणी आदि छोटे तारे, संधान अर्थात खोज या तलाश। मित्रों, प्रसाद जी लिखते हैं कि मनु ये सोच रहे हैं कि वह कौन सी ऐसी विराट शक्ति है जिसकी खोज करने के लिए महाकाश और अंतरिक्ष में सूर्य, चंद्र आदि ग्रह और अन्य असंख्य तारे और अणु परमाणु आदि प्रकाश से युक्त होकर घूमते रहते हैं। मित्रों, प्रस्तुत पंक्तियों में हेतुत्प्रेक्षा अलंकार का प्रयोग किया गया है। आगे प्रसाद जी लिखते हैं कि छिप जाते हैं और निकलते, आकर्षण में खिंचे हुए, तृण विरोध लहलहे हो रहे किसके रस से सिंचे हुए। मित्रों, तृण अर्थात घास, विरोध अर्थात लताएं, पौधे आदि। मनु कहते हैं कि न जाने वह कौन सी विराट शक्ति है जिसके आकर्षण के कारण ग्रह और नक्षत्र कभी तो छिप जाते हैं और कभी निकलकर चमकने लगते हैं। मित्रों, मनु के कहने का तात्पर्य यह है कि ये सभी ग्रह नक्षत्र आदि उस विराट सत्ता को खोजते हुए कभी तो छिप जाते हैं और कभी फिर से खोजने के लिए उन्हें आना पड़ता है, और यही कारण है कि वे बार बार अस्त होते हैं और उदय होते हैं। मनु फिर कहते हैं कि यह कौन सी शक्ति है जिसके रस से सिंचित होकर ये पेड़ पौधे लहलहा रहे हैं और इस प्रकृति को हरी भरी करने का श्रेय आखिर किसको है। मित्रों, प्रस्तुत पंक्तियों में गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत की ओर प्रसाद जी का संकेत है। आगे प्रसाद जी लिखते हैं कि सिर नीचा कर किसकी सत्ता, सब करते स्वीकार यहाँ, सदा मौन हो प्रवचन करते, जिसका वह अस्तित्व कहाँ। मित्रों, सत्ता अर्थात शासन या शक्ति, प्रवचन अर्थात गुणगान करना, अस्तित्व अर्थात विद्यमानता। मित्रों, मनु कहते हैं कि वह कौन सी विराट शक्ति है जिसकी अधीनता सभी ने स्वीकार कर ली है और मूक भाव से उसकी महिमा का गुणगान किया है। मनु कहते हैं कि उस सत्ता का अस्तित्व कहाँ है जिसकी अनंत महिमा का गुणगान संसार के सभी पदार्थ हमेशा मौन होकर निरंतर किया करते हैं। मित्रों, मौन होकर प्रवचन नहीं हो सकता, अतः प्रस्तुत पंक्ति में विरोधाभास अलंकार का प्रयोग किया गया है। आगे प्रसाद जी कहते हैं कि हे अनंत रमणीय कौन तुम, यह मैं कैसे कह सकता, कैसे हो क्या हो, इसका तो भार विचार न सह सकता। मित्रों, अनंत रमणीय अर्थात अपार सौंदर्यशाली, भार विचार न सह सकता अर्थात इस बात पर विचार ही नहीं हो सकता। मित्रों, मनु कहते हैं कि उनमें स्वयं इतनी शक्ति नहीं है कि वे यह बता सकें कि वास्तव में यह अत्यंत मनोहर शक्ति कौन सी है, और वे यह भी नहीं जानते कि आखिर उस विराट शक्ति का स्वरूप किस प्रकार का है। आगे प्रसाद जी कहते हैं कि हे विराट, हे विश्वदेव, तुम कुछ हो ऐसा होता भान, मंद गंभीर धीर स्वर संयुत यही कर रहा सागर गान। मित्रों, भान अर्थात प्रतीत होना, ज्ञात होना। मनु कहते हैं कि इस संपूर्ण सृष्टि पर शासन करने वाली हे विराट शक्ति, तुम कुछ तो हो और इस चराचर जगत में तुम्हारा कुछ अस्तित्व अवश्य है, क्योंकि सागर भी अपनी धैर्यपूर्ण मंद और गंभीर ध्वनि में तुम्हारे अस्तित्व की सूचना देता हुआ तुम्हारा गुणगान कर रहा है। मित्रों, प्रस्तुत पंक्तियों में परिकर अलंकार का प्रयोग किया गया है। आगे प्रसाद जी लिखते हैं कि यह क्या मधुर स्वप्न सी झिलमिल, सदैव हृदय में अधिक अधीर, व्याकुलता सी व्यक्त हो रही, आशा बनकर प्राण समीर। मित्रों, मधुर स्वप्न सी अर्थात आनंददायक स्वप्न के समान, झिलमिल अर्थात रह रहकर प्रकट होना, सदैव अर्थात कोमल, प्राण समीर अर्थात जीवन देने वाली वायु। मित्रों, मनु अपने आप से प्रश्न करते हुए पूछते हैं कि उनके कोमल हृदय में सुमधुर स्वप्न के समान मादकता और अधीरता उत्पन्न करने वाली वह कौन सी शक्ति है। शायद यह आशा ही है जो कि प्राणों की कोशिका बनकर उनके हृदय में व्याकुलता से उत्पन्न कर रही है। मित्रों, जिस व्यक्ति का हृदय जितना कोमल होता है उसे उतना ही अधिक दुख होता है। मनु का हृदय कोमल होने के कारण अधिक दुखी हो रहा था और आशा को इसीलिए मधुर स्वप्न कहा क्योंकि आशा कभी पूरी होती है और कभी पूरी नहीं होती, लेकिन उसका होना सुख देने वाला होता है। साथ ही आशा जो है वो भावी सुख और भावी कामना पूर्ति की संभावना तो जागृत करती है, वह सुख को शीघ्र से शीघ्र प्राप्त करने की प्रेरणा भी देती है और इसलिए उसके कारण अधीरता और व्याकुलता का होना स्वाभाविक है। मित्रों, प्रस्तुत पंक्तियों में उपमा और रूपक अलंकार की योजना की गई है। आगे प्रसाद जी लिखते हैं, यह कितनी स्पृहणीय बन गई मधुर जागरण सी छविमान, स्मित की लहरों सी उठती है नाच रही जो मधुमय तान। मित्रों, स्पृहणीय अर्थात वांछनीय अथवा रमणीय, मधुर जागरण अर्थात सुखपूर्ण रातों का आनंददायक जागना, छविमान अर्थात शोभायमान, स्मित मुस्कुराहट, मधुमय तान अर्थात मधुर या मीठी तान। मित्रों, प्रसाद जी कहते हैं कि जिस प्रकार सुख की रातों से जागना अत्यधिक प्रिय लगता है, उसी प्रकार मधुर जागरण की भांति आशा भी प्रत्येक व्यक्ति को प्रिय लगती है और सभी यह चाहते हैं कि वह हमेशा हृदय में निवास करती रहे। साथ ही हृदय में आशा का उदय उसी प्रकार धीरे धीरे होता है जिस प्रकार अधरों पर मुस्कान की लहरें उठती हैं और जिस तरह कोई सुरीली तान नृत्य करती सी अर्थात चक्कर काटती हुई सी प्रतीत होती है, ठीक उसी तरह आशा हृदय स्थली में प्रविष्ट होती है। मित्रों, प्रस्तुत पंक्तियों में मालोपमा अलंकार है। आगे प्रसाद जी कहते हैं, जीवन जीवन की पुकार है, खेल रहा है शीतल दाह, किसके चरणों में नत होता नव प्रभात का शुभ उत्साह। मित्रों, खेल रहा है अर्थात प्रकट हो रहा है, शीतल दाह अर्थात शांतिपूर्ण ईर्ष्या या दूसरों को न मालूम पड़ने वाली हृदय की जलन। प्रसाद जी कहते हैं कि मनु कह रहे हैं कि पहले जहां प्रलय और मृत्यु का भयंकर दृश्य उपस्थित था, वहां अब चारों ओर से जीवन की पुकार सुनाई दे रही है। तात्पर्य यह है कि मनु के हृदय में एक मधुर जलन और मीठी कसक सी हो रही थी। साथ ही इस भीषण जल प्रलय में नष्ट होने से बचने के कारण अब स्वाभाविक ही उन्हें जीवित रहने की अभिलाषा भी होती है। इस प्रकार उषा काल में नव प्रभात के दर्शन करके उनके हृदय में उत्साह की भावना जागृत होने लगी है और वे ये सोचने लगे कि आखिर यह नव प्रभात का शुभ उत्साह किसके चरणों में नत हो रहा है। प्रस्तुत पंक्तियों में जीवन जीवन में वीप्सा और शीतल दाह में विरोधाभास और अंतिम पंक्ति में विशेषण विपर्यय अलंकार का प्रयोग किया गया है। खेल रहा है शीतल दाह में प्रयोजनवती शुद्धा लक्षणा का प्रयोग है। आगे प्रसाद जी कहते हैं कि मैं हूं यह वरदान सदृश, क्यों लगा गूंजने कानों में, मैं भी कहने लगा मैं रहूं शाश्वत नभ के गानों में। मित्रों, शाश्वत अर्थात अमर या हमेशा रहने वाला, नभ के गान अर्थात आकाश में गूंजने वाले शब्द या सृष्टि का इतिहास। मित्रों, प्रलय के समय मनु का जीवन स्वयं उनके लिए भार हो गया था और चिंता सर्ग में तो वे जीवन से निराश होकर मृत्यु की कामना करते हैं, परंतु अब मनु के हृदय में आशा के उदय होने से जीवित रहने की इच्छा बलवती हो उठी है और उन्हें यह लगने लगा है कि अब उनकी भी सत्ता है। जिस प्रकार भक्त के कानों में आराध्य द्वारा दिए गए वरदान की अनुपम ध्वनि गूंजती रहती है, उसी प्रकार मनु के हृदय में भी ईश्वर के अस्तित्व की पुकार गूंज रही है और उनके हृदय में इच्छा उत्पन्न हो रही है कि उनका यश भी हमेशा इस सृष्टि के इतिहास में गूंजता रहे। मित्रों, वरदान सदृश में उपमा अलंकार का प्रयोग किया गया है। आगे प्रसाद जी कहते हैं कि यह संकेत कर रही सत्ता किसकी सरल विकासमयी, जीवन की लालसा आज क्यों इतनी प्रखर विलासमयी। मित्रों, सत्ता अर्थात अस्तित्व, विकासमयी अर्थात फैली हुई या विस्तृत, जीवन की लालसा अर्थात जीने की इच्छा, प्रखर अर्थात तेज या तीव्र, विलासमयी अर्थात आनंद से भरी हुई, आनंद से परिपूर्ण। मनु के हृदय में आशा के उत्पन्न होते ही अब वे यह सोचने लगे हैं कि वस्तुतः किसकी सरल विकासमयी सत्ता इस तरह के संकेत कर रही है और क्या कारण है कि आज पुनः उन्हें जीवित रहने की और विलासमय जीवन व्यतीत करने की इच्छा हो रही है। इस प्रकार अब मनु को निज जीवन विकसित कर अपने उद्देश्यों की पूर्ति और कर्तव्य करने की इच्छा हो रही है। मित्रों, प्रस्तुत पंक्तियों में विकासमयी सत्ता के संकेत के द्वारा प्रसाद जी यह स्पष्ट करना चाहते हैं कि जल प्रलय के उपरांत सृष्टि में जो विकास हुआ है उनमें किसी अज्ञात शक्ति का हाथ है और वही आज मनु को प्रेरित कर रही है कि उन्हें जीवन विकास के पथ पर आगे बढ़ना चाहिए। साथ ही विलासमयी लालसा से प्रसाद जी ने यह संकेत किया है कि जो मनु अभी तक जीवन को उपेक्षित समझ रहे थे उन्हें अब जीवन को विलासपूर्ण बनाने की इच्छा हो रही है। आगे प्रसाद जी कहते हैं कि तो फिर क्या मैं जीऊं और भी, जी कर क्या करना होगा, देव बता दो अमर वेदना लेकर कब मरना होगा। मित्रों, अमर वेदना अर्थात जीवन में लगातार रहने वाली व्यथा या चिंता। मित्रों, मनु को अभी तक अत्यधिक पीड़ा सहन करनी पड़ी थी और इसलिए मन में जीवन के प्रति आशा उत्पन्न होने के बाद वे रह रहकर यह भी सोचते हैं कि आखिर उनके जीवित रहने से क्या लाभ होगा और उन्हें जीवित रहकर करना क्या होगा। इस प्रकार मनु कभी कभी ईश्वर से यह प्रार्थना करने लगते हैं कि उन्हें यह बता दिया जाए कि इस अमर वेदना को लिए हुए कब उनकी मृत्यु होगी। मित्रों, अंतिम पंक्ति में विरोधाभास अलंकार का प्रयोग किया गया है। आगे प्रसाद जी कहते हैं कि एक यवनिका हटी पवन से प्रेरित माया पट जैसी, और आवरण मुक्त प्रकृति थी हरी भरी फिर भी वैसी। मित्रों, यवनिका अर्थात पर्दा, मायापट अर्थात माया का आवरण अर्थात पर्दा, आवरण मुक्त अर्थात ढकी हुई वस्तु का पर्दा हटना। मित्रों, हवा के झोंकों से जैसे कोई माया का पर्दा उठ गया हो, उसी प्रकार प्रलय का पर्दा अब हट गया है और प्रलय का अंत होते ही प्रकृति का वह स्वाभाविक सौंदर्य जो कि अब तक ढका हुआ था पुनः पूर्ववत प्रकट हो गया और वह पुनः पहले के समान हरी भरी हो गई। मित्रों, मायापट में रूपक अलंकार का प्रयोग किया गया है। आगे प्रसाद जी कहते हैं कि स्वर्णशालियों की कलमें थी दूर दूर तक फैल रही, शरद इंदिरा की मंदिर की मानो कोई गैल रही। मित्रों, स्वर्णशालियों की कलमें अर्थात धान के छोटे छोटे सुनहरे पौधे, शरद इंदिरा अर्थात शरद लक्ष्मी और गैल अर्थात रास्ता। मित्रों, चारों ओर सोने के समान चमकते हुए धान के पौधे फैले हुए थे। उन्हें देखकर ऐसा लगता था मानो शारदीय लक्ष्मी का कोई मार्ग हो। मित्रों, कहने का तात्पर्य यह है कि दूर से धान के खेत इस प्रकार के लगते थे मानो शरद लक्ष्मी तक पहुंचने का वह कोई सुंदर मार्ग है। मित्रों, प्रस्तुत छंद में गैल शब्द के प्रयोग से ग्रामत्व दोष आ गया है, किंतु कोमलकांत पदावली और शब्द माधुर्य की दृष्टि से यह पद प्रशंसनीय है। दूर दूर में पुनरुक्ति प्रकाश, शरद इंदिरा में रूपक और अंतिम पंक्ति में वस्तुत प्रेक्षा अलंकार की योजना हुई है। तो मित्रों, यह था जयशंकर प्रसाद जी द्वारा रचित कालजयी रचना कामायनी के द्वितीय सर्ग आशा सर्ग का प्रथम भाग। शेष कथा की चर्चा हम अगले भागों में करेंगे। यदि आपने अभी तक भी Baaten sahitya ki चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब करें, घंटी वाला बटन दबाएं और भविष्य के सभी वीडियोज की सूचना अपने तक सबसे पहले पहुंचाएं। पीडीएफ तथा अन्य सहायता के लिए हमसे टेलीग्राम पर जुड़ें और देखते रहें Baatein sahitya ki. धन्यवाद।